रियाना के सोनीपत में नैशनल हाइवे 44 पर पिकप बुलोरो ने ट्रेक्टर में पीछे से टक्कर मार दी आपको बता दे कि गाउंगड़ी के पास हुए इस हाथसे में बुलोरो सवार तीन महिलाओं समेच चार की मौत हो गई वही दुरघटना में पांच वेक्ती घायल भी हुए आपको बता दे कि हाथसे के बाद घायलों को कन्नौर के अस्पिताल ले जाया गया जहां उनको प्रात्मिक उपचार देने के बाद सोनीपत के नागरिक अस्पिताल में रिफर किया गया तो वही चारों मृतकों के शब को भी पोस्मार्टम के लिए सोनीपत अस्पिताल भेज दिया गया है पुलिस ने मृतकों के परिजनों को हाथसे के बारे में सूचना दे दी है और उनके आने के बाद पोस्मार्टम के कारिवाही होगी आपको बता दे कि पुलिस हाजसे के कारोणों को लेकर छान भीन में लगी है Bureau Report, IPR